नवाबों के शहर लखनऊ से है ये ऑथेंटिक रेसिपी भरवा कीमा मिर्च की, जो बनाने में है इंटरेस्टिंग और खाने में है ज़बरदस्त। तो ये है भरवा कीमा मिर्च जो कि जाड़ों में आती है, ये मोटी वाली लाल मिर्च, और इसी से बनाते हैं हम भरवा कीमा। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस भी कर दें, आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। तो फिर चलिए बिना टाइम को वेस्ट किए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम। मैंने भरवा कीमा मिर्च बनाने के लिए हैं 500 ग्राम keema, ये मटन का keema है, और पाँच मोटी वाली लाल मिर्चें हैं। मिर्चें आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं फैमिली के हिसाब से। मैंने आधा किलो कीमे के साथ पाँच मिर्च की इस्तेमाल की हैं। तो सबसे पहले मैंने मिर्ची को अच्छे से धो लिया था, कीमे को अच्छे से धो लिया था, उसको ड्रेन आउट कर दिया था। कुकर में हम ऐड करेंगे 150 ग्राम रिफाइंड ऑयल और उसमें डाल देंगे हम 250 ग्राम स्लाइस्ड की हुई अनियन। अनियन को हमने करना है गोल्ड। मैंने कीमे की और भी recipes अपने चैनल पे अपलोड की हैं। खड़े मसाले का कीमा और हरी मिर्च का कीमा भी मैंने डाला है, अंडा कीमा भी ऐड किया है मैंने अपने चैनल पे, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर डाल दूँगी, आप ज़रूर से उसे भी देखें जाके और बनाएं। इसी के साथ हम डाल देंगे वन टीस्पून cumin seeds यानी कि ज़ीरा, और प्याज और ज़ीरे को हम अच्छे से गोल्डन करने तक चलाएंगे, नरम होने तक चलाएंगे। और इसी के साथ हम दो तीन तेज़ पत्ते भी ऐड कर देंगे इसमें। ज़्यादा खड़े गरम मसाले हम इसमें नहीं ऐड करते हैं क्योंकि हमें keema को मिर्च में स्टफ़ करना होता है। अगर हम सारे खड़े गरम मसाले डाल देंगे तो वो कीमे के मिर्च के अंदर स्टफ़ हो जाएंगे और मुंह में आएंगे तो बहुत ख़राब लगेंगे, तो इसलिए ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं इसमें। सिर्फ ज़ीरा और तेज़पत्ता डालेंगे हम, तो ज़ीरा को तो हम हटा देंगे स्टफ़ करते टाइम, और ज़ीरे को हम ऐड कर देंगे कीमे के साथ। keema डालने के बाद हमें इसे इसका पानी खुश्क होने तक तेज़ आंच में पकाना है। तो जब तक कि keema का पानी सूख नहीं जाता हम इसे तेज़ आंच में भूनते रहेंगे। अदरक, लहसुन, धनिया की डंठल और दो हरी मिर्च को मैंने पेस्ट बना लिया है। सारी चीज़ों को मिला के ये चार चम्मच है, इसे हम ऐड कर देंगे कीमे में। धनिया की डंठल डालने से बहुत ही बड़े से टेस्ट आता है, तो ज़रूर से डालें मसाले में। और इसको हम अच्छे से भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन की रॉ स्मेल चली जाए, keema भी अच्छे से भुन जाए। इसी के साथ हम डालेंगे सूखे मसाले, one teaspoon red chilli powder, one tablespoon coriander powder, half teaspoon हल्दी पाउडर, वन टीस्पून garam masala, नमक स्वाद के अनुसार। सभी चीज़ों को ऐड करने के बाद इसमें से ऑयल सेपरेट होने तक, कीमे के भुनने तक हम इसको पकाएंगे। 12 से 15 मिनट लगेंगे कीमे को भुनने में। और जब keema अच्छे से भुन जाएगा, इसमें से ऑयल सेपरेट हो जाएगा, कलर कलर चेंज हो जाएगा कीमे का, तो समझ लीजिए स्टफ़ करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो जब तक ये keema भुन रहा है, हाई फ्लेम पर मैंने भुना है पाँच मिनट और फ्लेम को लो कर दिया ताकि इसमें से ऑयल सेपरेट हो जाए। और की मिर्च को हम पीछे साइड से काट के इसके सारे बीज को निकाल लेंगे इस तरीके से। नाइफ़ की हेल्प से निकाल लें या फिर चम्मच की हेल्प से निकाल लें, चम्मच के बैक साइड से आरा, आराम से ये निकल जाता है बहुत ही ईज़िली। तो देखिए इस तरीके से मैं इसको निकाल रही हूँ और अंदर का सारा हम खाली कर देंगे ताकि हम इसमें keema स्टफ़ कर सकें।
ये मिर्च जाड़ों के मौसम में ही मिलती है। मार्केट में बहुत ताज़ी ताज़ी मिर्चें आ रही हैं, आप भी लेकर आएँ, इसके अचार बनाएं, इसकी सब्ज़ी बनाएं, कीमा मिर्च बनाएं। मैंने अचार की रेसिपी अपलोड की है लाल मिर्च की, आप उसे भी ज़रूर से देखें, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे डाल दूँगी। तो इस तरीके से सारी मिर्चें मैंने खाली कर दी हैं अंदर से। कीमे में से ऑयल सेपरेट हो चुका है, इसको हम निकाल लेंगे थोड़ा सा, जितने हमें ज़रूरत है मिर्चियों के लिए, और बाकी हम इसी में छोड़ देंगे। बहुत ही बढ़िया से कीमा भुन चुका है, सारा मसाला भुन गया है इसका। तो बस इतना हम निकालेंगे मिर्ची में स्टफ़ करने के लिए, और बाकी में हम डाल देंगे दो चम्मच दही। और दही डालने के बाद इसको हम अच्छे से भूनेंगे। दही डालने से इसमें थोड़ा सा खट्टा फ्लेवर भी आएगा और इस इसकी रिचनेस भी बढ़ जाती है। तो दही ज़रूर से ऐड करें। दो चम्मच दही डालने के बाद इसको मैं अच्छे से भूनूंगी और जब तक ये भुन रहा है हम मिर्ची में कीमा स्टफ़ कर लेंगे। सारी मिर्च में कीमा हम इस तरीके से स्टफ़ करेंगे। चम्मच के पीछे वाले साइड से इसको अंदर डालते जाएंगे और अच्छे से ये स्टफ़ हो जाएंगे। कीमा बहुत सारी सब्जियों के साथ स्टफ्ड होके बनता है, जैसे कि कीमा करेला, परवल कीमा, जो कि हमारी अम्मी बनाया करती थी, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जायकेदार। तो अगर आपको उनकी भी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपके साथ उनकी भी रेसिपी शेयर करूँगी इंशाअल्लाह। तो इसी तरीके से हम मिर्ची को स्टफ़ कर लेंगे। और अगर कीमा कम पड़ेगा तो हम उसमें से और निकाल लेंगे, और या फिर इसमें अगर बच गया तो हम दोबारा से इसे उसी कुकर में ऐड कर देंगे। बस इस तरीके से कीमा स्टफ़ हो चुका है सारा। अब कीमा भी अच्छे से भुन चुका है, दही का पानी भी इसमें से खुश्क हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, वन, वन थर्ड कप, और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। पानी सिर्फ इसलिए डालेंगे हम ताकि ये प्रेशर कुक होने टाइम तले पे जले ना, सटे ना। तो बस इस तरीके से पानी डालने के बाद इसके ऊपर हम मिर्ची को अरेंज कर देंगे। मिर्ची को अंदर तक डिप नहीं करना है, बस इसके ऊपर ऊपर मिर्ची को रख देना है। और मिर्ची अच्छे से रखने के बाद इसमें हम टू विस्टल आने तक प्रेशर कुक कर लेंगे। मिर्ची अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी, कीमा भी अच्छे से कुक हो जाएगा। तो बस इसकी लीड लगा देंगे हम और हाई फ्लेम पर इसकी टू विस्टल ले लेंगे। तो ये बिल्कुल रेडी है keema bharwa mirch सर्व करने के लिए। तो आप भी इस रेसिपी को बनाएं। रेसिपी कैसी लगी मुझसे फीडबैक शेयर करें। मिलती हूँ एक और नई recipes के साथ। अब तक के लिए अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। रेसिपी को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, फैमिली हैं, उन सभी में रेसिपी को शेयर करें। अल्लाह हाफिज़, bye bye and take care.